नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीपक काले, Kales Group Tech Hindi में आपका स्वागत करता हूँ। तो आज हम देखेंगे कि हमें वर्ड में हम पिक्चर कैसे इंसर्ट करते हैं और उसके जो ऑप्शंस है वो कैसे इस्तेमाल करते हैं, उसका ऑप्शन का यूज़ करके हम उसे कैसे अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो सबसे पहले गुजारिश है, जो भी नए दोस्त हैं उनको ये गुजारिश है कि अब हम हमारे चैनल को आप ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह से हर रोज़ वीडियो बनाकर इस चैनल पर अपलोड करता हूँ, उसकी नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलती रहे। तो लीजिए शुरू करते हैं कि हम हमारे वर्ड में जो हम इस्तेमाल करते हैं मायक्रोसोफ्ट वर्ड, इसमें पिक्चर कैसे इंसर्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखिए ये मेनू है इंसर्ट मेनू, वहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे पिक्चर ऑप्शन है, वहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। इसके बाद जो भी पिक्चर आपने जहाँ भी डॉक्यूमेंट पर आपने जहाँ पर रखा हुआ है, सी ड्राइव, ए ड्राइव या डॉक्यूमेंट में, वहाँ से आप पिक्चर को सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद इंसर्ट बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। तो तुरंत देखिए यहाँ पे हमारा वर्ड में ये पिक्चर आ गया है। तो अभी हम पिक्चर के ऑप्शन देखेंगे। ये पिक्चर आ गया है, इसके साइड में देखिए मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, ये कुछ स्क्वायर दिए गए हैं इस तरह से। तो मैं इस स्क्वायर का इस्तेमाल करके इस पिक्चर की जो साइज़ है ये कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं टू साइडेड एरो आ गया है। इस तरह से पिक्चर का जो कॉर्नर है ये स्क्वायर है छोटा सा, उसके ऊपर लेने के बाद ये टू साइडेड एरो आ गया है। ये टू साइडेड एरो आने के बाद मैं इस पिक्चर को कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ इसको इस तरह से भी कम या ज़्यादा कर सकता हूँ, वर्टिकली हॉरिजॉन्टली हॉरिजॉन्टली। तो इस तरह से मैं इस पिक्चर को कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। ये ऊपर देखिए इस तरह से ये रोटेट का बटन दिया गया है। इसके ऊपर मैं माउस का कर्सर लेने से ये इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा और मैं यहाँ से ड्रैग करके इसको जब मूव करता हूँ तो ये जो पिक्चर है ये रोटेट होते हुए हमें दिखाई दे रही है। तो इस तरह से मैं इस पिक्चर को रोटेट कर सकता हूँ। अगर मैं इस पिक्चर को साइज कम या ज़्यादा करना चाहता हूँ तो देखिए ये फॉर्मेट बटन है। ये फॉर्मेट बटन के लास्ट में इस तरह से ये साइज ऑप्शन दिया गया है, तो इसका भी इस्तेमाल करके मैं ये साइज कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। तो मैं अभी ये हाइट कम या ज़्यादा कर रहा हूँ, तो देखिए दोनों भी हाइट भी कम हो रही, कम ज़्यादा हो रही है और विड्थ भी इसी प्रोपोर्शन में कम या ज़्यादा हो रही है। इसी तरह से मैं विड्थ ज़्यादा या कम करता हूँ तो दोनों भी ये विड्थ और हाइट दोनों भी कम हो रही है। इस तरह से मैं जो भी वैल्यू यहाँ पर टाइप करूँगा उस वैल्यू के हिसाब से ये पिक्चर कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ हाइट जो है, देखिए इस तरह से मैं हाइट यहाँ पे फोर टाइप करूँगा और उसके बाद एंटर करने के बाद इस तरह से दोनों भी इस प्रोपोर्शन के हाइट तो ये वर्टिकली फोर हो गए फोर इंच और इसी हिसाब से विड्थ भी बढ़ बढ़ दी गई है या कम कर दी गई है। तो इस तरह से हम इस पिक्चर को, पिक्चर की साइज कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ये क्रॉप ऑप्शन है, हमें जो भी पिक्चर का हिस्सा चाहिए हम इसे ले सकते हैं। तो मैं देखिए यहाँ पे ये इस तरह से ये ऑप्शन आ गया, ये कॉर्नर है, तो हम इसको कॉर्नर से भी इस तरह से क्रॉप कर सकते हैं, या हम जिस तरह से वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जिस जिस तरह से हमें पिक्चर का हिस्सा जो भी चाहिए वो हम रखकर बाकी का जो पिक्चर है वो हम क्रॉप कर सकते हैं। अगर हमें लगता है कि ये क्रॉप का ऑप्शन कुछ गलत हो गया तो हम पिक्चर को ऐसे मूव करके माउस के सहायता से हम इसको क्रॉप करके जिस तरह से हम पिक्चर चाहिए उस तरह से क्रॉप कर सकते हैं। इस तरह से ये स्क्वायर में अच्छी तरह से पिक्चर आने के बाद मैं यहाँ पे क्रॉप बटन के ऊपर फिर से एक बार क्लिक करूँगा तो देखिए ये पिक्चर यहाँ पर ये क्रॉप हो गई है। तो देखिए दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा या पिक्चर कैसे इंसर्ट करते हैं, उसको साइज कैसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, उसको कैसे क्रॉप करते हैं, ये आज हमने इस वीडियो में देखा है, सीखा है। अगर ये प्रयास आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा है ये नीचे कमेंट में ज़रूर ज़रूर बता दीजिएगा। जो नए दोस्त लोग हैं वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिएगा और ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।